हमारे साथ जूरे रहने के लिए आप टू रिव्यू चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकर को दवाना मत भूलिए सो यहाँ पे हम अपने फोन पे है और आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हम जैसे यहाँ पे अपने मॉइल को चलाते रहते हैं तो यहाँ पे हमारा फोन आटोमेटिक ओन आप होते रहता है यानि यहाँ पे स्यूच ओन आप होते रहता है तो चली फ्रेंट्स यहाँ पे मैं आपको बता दू कि इस प्रोब्लम को आप कैसे ठीक कर सकते हैं बहुत ही ज़या शिम्पल और आसान तरीका मैं आपको बताऊंगा ठीक है तो इसके लिए सबसे पहले यहाँ पर आपको अपने फोन की सेटिंग के ओपर क्लिक करना है सेटिंग पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपको थ्वासा नीचे आना है और नीचे आना है और नीचे आने के बाद यहां पर आपको नीचे में एक option दिखाई देगा additional settings तो अचली इस पर क्लिक करते हैं देन यहां पर थ्वासा नीचे आते हैं थोरा सा नीचे आने के बाद यहाँ पे नीचे में एक option दिया गया है schedule power on off तो चलिए यहाँ पे इस पर click करते हैं और इस पर click करने के बाद यहाँ पे आपका कोई भी option enable होगा तो यहाँ पे आपको simply in option को यहाँ से बंद करना है कई बार यहाँ पे ऐसा होता है कि आप तो यहाँ पर setting कर देते हैं और setting करने के बाद आप भूल जाते हैं जिसके करने यहाँ पर आपका यह problem आता है यह तो हो गया पहला तरीका अगर मान लीजिए कि इतना करने के बाद भी आपका problem solve नहीं हो रहा है तो आपको simply इसे cut करना है और cut करने के बाद यहाँ पर आपको check कर लेना है कि यहाँ पर आपके phone में कोई heavy app थो नहीं है अगर मान लीजिए कि यहाँ पर आपके phone में कोई ऐसा application है जिससे आप यूज नहीं करते हैं और यहाँ पर आपके phone में फाल्टू पड़ा हुआ है तो उस application को यहां से आपको delete कर देना है यानि uninstall कर देना है uninstall करने के बाद यहां पर आपका problem solve हो जाएगा